NAMASKAR, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Onion Pulao और उसके साथ खाने वाली धुएँ वाले रायते, जो कि आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया अपने चैनल GharKazaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी पानी को गर्म कर दिया है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये पानी बहुत अच्छी तरह से उबल चुका है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मसाले खड़े, और उसमें है इलायची, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग। ये सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। चावल मेरा थोड़ा खिला खिला बने तो इसके लिए हम यहाँ पर एक चम्मच घी ऐड करेंगे और साथ में स्वास्थ्य स्वाद के लिए हम ऐड करेंगे सॉल्ट। फिर इसे कवर कर कर कुछ देर और उबालेंगे। अब पानी अच्छी तरह से उबल चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सोक किया हुआ चावल। और मैंने इस चावल को 10 से 20 मिनट के लिए पानी में अच्छी तरह से सोक कर लिया है। फिर हम इसे ढककर 80% तक कुक करेंगे। ये ऐसा पुलाव है जिसने कभी भी पुलाव नहीं बनाया है वो भी बना लेगा बहुत ही आसानी से। तो मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब हमारी चावल भी 80% तक कुक हो गया है। अब हम इसे छान लेंगे। आपको समझ में ना आए तो आप इसे मुंह में लीजिएगा और एक दांत आने तक इसे कुक करिएगा। फिर हम आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे घी। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हम इसमें Onion को फ्राई करेंगे। जब Onion गोल्डन ब्राउन जैसा हो जाए तब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और इसे फैलाकर कुरकुरा होने के लिए साइड में रख देंगे। फिर हम इसी घी में ऐड करेंगे काजू और उसे भी फ्राई करेंगे।
हम किशमिश को भी फ्राई करेंगे। फिर हम कोकोनट को फ्राई करेंगे। फिर हम ये जला हुआ घी निकाल कर इसमें दूसरा घी ऐड करेंगे ताकि ये जी घी काफ़ी जल चुका है, तो हम इसे साइड कर देंगे और इसी में हम दूसरा घी ऐड करेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे जीरा और अदरक और हरी मिर्च। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पुलाव मसाला। और ये पुलाव मसाला घर का बना हुआ है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें। अब ये अच्छी तरह से सौते हो गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। तो हमारी सारी चीज़ें तैयार हो चुकी हैं। अब मैं आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पर चावल को पूरी तरह से ठंडा होने दिया है ताकि इसका दाना टूटे ना। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे सारे फ्राई किए हुए मसालों को, जिसमें हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जिसे हमने फ्राई किया था, तो इसे भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। और यहाँ पर Onion को भी ऐड कर देंगे। अगर आप इस करवा चौथ अपने घर में ये रेसिपी बनाना चाहते हैं तो आप Onion को स्किप भी कर सकते हैं। फिर हम इसमें सारे फ्राई किए हुए मसाले जिसे मैंने छौंक लगाया था वो भी इसमें ऐड कर दूंगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे।
अब ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे टेस्ट करके बताते हैं कि इसमें नमक कैसा है। तो हम इसमें थोड़ा सा लेंगे और इसमें नमक कम है तो हम थोड़ा सा इसमें नमक और भी ऐड कर देंगे। फिर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर कर इसे साइड में रख देंगे। अब हम आपको इस पुलाव के साथ खाने वाले धुएँ वाली रायते की रेसिपी बताते हैं। तो इसके लिए हम एक जालीदार बर्तन लेंगे। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप स्टोव पे भी डायरेक्ट चारकोल को रख सकते हैं। तो हम यहाँ पर गैस को ऑन कर दिए हैं। छोटे-छोटे चारकोल लिए हैं और इसे हम थोड़ा गर्म करेंगे। गर्म थोड़ा क्या, इसे पकाएंगे। जब तक ये कुक होता है हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और इसमें ऐड करेंगे दही। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब ये मिक्स हो जाए तब हम इसमें ऐड सॉल्ट करेंगे, फिर रेड चिल्ली ऐड करेंगे और हम इसमें ऐड करेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अगर आप करवा चौथ स्पेशल बनाना चाहते हैं तो आप लहसुन को अवॉइड कर दीजिएगा। फिर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पर एक कटोरी लेंगे और इसमें ऐड करेंगे पके हुए चारकोल को। और आप चारकोल को थोड़ा सावधानी से ऐड करिएगा क्योंकि वो ज़्यादा गर्म है। फिर हम इसमें चारकोल पर ही ऐड करेंगे घी और इसे ढक देंगे जब तक ये अच्छी तरह से ठंडी ना हो जाए। तो लीजिए, हमारी दही भी तैयार है। इसका स्मोकिंग बहुत ही अच्छी आ रही है। फिर हम कटोरी को बाहर निकाल देंगे। तो हमारी धुएँ वाली रायते तैयार है।
अब हम इसे एक कटोरी में निकाल लेते हैं। तो हमारी Onion Pulao भी तैयार है। तो हम इसे सर्व कर लेते हैं और कटे हुए प्याज के साथ। तो लीजिए, तैयार है Onion Pulao और धुएँ वाली रायते। अगर आप करवा चौथ में इसे बनाना चाहते हैं तो इसके इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए, जो कि ये है। तो मैंने इसे बहुत ही प्यार से तैयार किया है, तो इसे टेस्ट करना तो बनता ही है। तो चलिए इसे टेस्ट करके बताते हैं कि ये कैसा बना है। इसका दाना कितना खड़ा खड़ा है और लंबा लंबा। ये सच में बहुत ही टेस्टी बना है। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। मेक श्योर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें। और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की नई रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKazaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ भारत।